प्यारे विदार्थियों स्वागत आप सभी का जैसा कि हम अभी तक वैतिक गनित में नो सुत्रों के बारे में बेसिक कंप्लीट कर चुके हैं आज के इस विडियो लेक्चर में हम एक बेहग महतवपुन सुत्र जिसका नाम है यावदुनुम इस सुत्र के बारे में जनकरे प्राप्ट करेंगे प्यारे बच्चों, यादूनम सुतर का अर्थ और उसके उपयोग पे जाने से पहले, आपसे एक प्रशन पूछता हूँ, प्रशन यह है, क्वेशन यह है, कि अगर आपको कहा जाएं, या फिर आपको लिखने है, या फिर हम इसको कहें, वर्व, या फिर स्केर, आपको लिखने है, यह आप कितने समय में लिख देंगे, कितने मिनट में लिख देंगे, या कितने सेकिंड्स में लिख देंगे, स्केर क्या होता है प्यारे बच्छों जेमें किसी संक्या के साथ बुलनव परते हैं हमें स्केर प्राप्त ह सेह हमें SW5 या 5 का उड़ियों आधो मैं क्या करना पढ़ागा पजीर परकी आफजम्स आजाए किसी तरह से 9 सकेर करनना जाए 1000 स्केर हो कि टाइम में राइट कर दोगी। आपको किसना समन रहेगा वन से लेके जो 50 तक खेस्केज है उनको राइट करने में प्यारे बैचो ये कोशन आपके लिए थोड़ा सा अजीव हो सकता है क्योंकि कि आपको 10 तक के स्केर्स छोटे बच्चों को 6 से लेकर तक ज्यादा थोड़ा 9 और 10 को 20 तक के students को 25 तक की स्केर्स जाद किसी को 30 तक के स्केर्स भी शायद याद हो इससे आगे बहुत कम स्टुटेंट्स को यह याद होते हैं तो यहां पर जब हमें स्केर करना पड़ेगा मालगों यहां तक आप 20 तक आप फटा फट लिख देंगे उसके बाद विर आपको कैल्कुलेट 21 का स्केर निकालने के लिए 21 की 21 के साथ मल्टिप्लाई करनी पड़ेगी इसी तरह से 28 का स् आप सब्सकुलेस आप जो इसीश हैं वह 1-2 मिनट के अंदर राइट कर सकते हैं वही है कि यादिश को सब्सक्राइब समस्क्राइब के आप इनको वन से लेके टू मिनिट के बीच में राइट कर सकते हो सारे के सारे स्पेक्र को और अगर फोड़ी सी प्रैक्क्टीस कर लें तो आप इनको Seconds में सबस्क्राइब कर सकते हो तो आप देखें कि व्यादी गनित का ज़ो ज़ादू है इससे आपकी जो कैलकूलेशन ने बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाती है और यह बढ़ा इंट्रस्टिंग है तो आइएगे देखते हैं कि हमें कितना समय लगे करने के साथ हम इनका इसका टाइम भी नोट करना चाहते है तो इसके लिए मेरे पास एक दूसरा मोबाइल है जिस पिर मैं स्टोक वाच स्टार्ट करके और टाइम नोट करेंगे तो यहां से मैं इसको कि पार्ट कर देता हूं कि स्टार्ट प्री अधनियाओ फिर टाम कि से टूसराट करें पने की पार्ट वां कि सकतर वाच दिए कि स्टार्ट प्रीजा नोट बाढ़र को यहां में इसका इसका बात्ता है कि स्टार्ट झाल पर दो यहां से हमने इसको राइट कर लोल है कि एक मिनट और न सेकंद के अंदर आप देखेंगे कि हमने बोर पिस कह सको гр कर लिया है अब मुझे इस बात का भी जहां लिखना पढ़ रहा था लिखते वक्त की अगली लाइन ना मिट जाए मेरा हाथ लगने से तो मुझे सोड़ा सा इस तरह से लिखना पढ़ रहा था इस सारी चीज़ों को इसको अगर मैं कोपी पहन की साहिता से कोशिश करूं तो यह 1-2 से कम समय में 40-50 इसकेंडें आप इसको कोपी पहन की साहिता से कोपी पहन की साहिता से आप इसको लिख सकते तो आप देखेंगे व्यादिक गनित का जादू है या गलों सुतर का जो जादू है इसके साइथा से आप वन से लेके फिफ्टी तर्ट जो स्केर्स है वो वन बिनट से कम समय में लिख सकते हैं इसी तरह से मैं आपसे एक कोशन और करता हूं कि अगर मैं आपसे ये कहूं कि आप वन से लेके और फिफ्टी तर्ट की जो स्केर्स है इनको कितने टाइम में सु कर देगे इनको बोल के सुना सकते हैं वन से लेके 50 तक के स्केर्स को अभी भी आपको सोचना पड़ेगा कि इसमें कितना समय लग सकता है यहां पर हम इसका भी एक पर परियास कर लेते हैं एक लाइब डेमो कर लेते हैं देखते हैं कि हमें कितना समय इसमें लग सकता है तो हम हुआ तो आप साथ में यहां से देख सकते हैं यहां लिखे हुए हैं तो मैं रिशइट कर रहा हूं अगर मैं स्टार्ट के साथ हुआ साइट कर देता हूं. स्टार्ट सब्सक्राइब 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 देखेंगे कि मुझे इसको रिसाइट करने में सिर्फ चालिश सेकिंड का समय लगा और अगर आप थोड़ी सी और प्रैक्टिस कर लें तो आप इसको 20 से पच्चे सेकिंड में रिसाइट कर सकते हो यहां मैंने फस्ट टाइम ट्राइट गिया है जैसे दो तिम बार मैं इसको रिसाइट करूँ है तो ये 20 से 25 सेकंड के अंदर हो जाएगा तो प्यारे बच्चों आप देखो कि जो वैधिक मैथिमेटिक्स है उसकी साहिता से आपकी कैलकुलेशन कितने टाइम फास्ट हो जाती है कितने गुना स्पीड जो आपकी अर्थ है जो भी पूरखो जो भी पूरखो जितने का वीचलन मतलब यह तो कमी यह अधिकता जितना कम है यह फिर जतना जाता है इंग्लिश में अगर हम बात कहें तो बाइदा डैफिशेंसी यह साठ थ हुआ इस याधूनम सारे उपयोग हो सकते इस यहां से डा इसका इस अर्थ की पूरत व्याद करने के लिए इसका प्रियोग किया जाता है इसके साथ साथ वर्ग यानिके स्केर करने के लिए घं यानिके क्यूट करने के लिए और भी बहुत सारी जगह पे गनितिया समस्याओं के समधान में याउगुनन सुत्र का प्रियोग किया जाता है तो आज के इस यूरियो में हम बेसिक की बात करें यहां इसके अर्थ के अर्थ के अर्थ के निकटतम क्रियात्मा अधार से पूरत ज्याद करने के लिए किया ज़ता है अब जैसे हमें इसके चुरास्थी का पूरत ज्याद करने हैं पूरत ज्याद करने हैं अब देखेंगे जो चुरास्थी है इसका निकटतम जो अधार है वो क्या होगा सो होगा क्योंकि 10 तो इसे बहुत ज़्यादा दूर है अब लिखेंगे चुराशी का पूरक पूरक हो जाएगा हमारे पास इसको सो में से माइलिस करते हैं यह कितना जाएगा हमारे पास सोलalen इस तरह से हम कि कि निकटत माधार से पूरक गयात करेगéliorी कि efficiency अगर आगते दर द़ाएगा एक सो साथ पूरक गयात के जीए कि लिखेंगे कि एक सो साथ भी का जो निकटत माधा नारत कैसो के पास ही हजार से बहुत दूर है तो सो के पास ही है तो हम लिखेंगे कि 107 का पूरक पूरक ज्याद करने के लिए क्या करते हैं क्रियात्मक आधार में से संख्या का वाइलस करते हैं क्या होता है पूरक बरापर है क्रियात्मक आधार और इसमेंसे हम क्या करते हैं माइनस कर देते हैं संख्या जिसका हम पूरक ज्याद कर रहे हैं अब देखो क्रियात्मक आधार तो सोही है इसका और संख्या है 107 तो कितना आजाएगा माइनस 7 तो इस माईने साथ को आप ऐसे लिख सकते हैं ऐसे भी लिख सकते हैं और इस तरह से भी लिख सकते हैं तो पियरे कुछ इस तरह से जो यह हमारे पास याव दूनम सुतर है उसका जो बेसिक प्योग है जो बेसिक प्योग है वो यह है कि पूरक ग्याद करने के लिए के जाता ह और फिर जब हम पूरक ज्याद करनेकर ने के लिए इसतरहे से इसका परियोग करते हैं तो पियारे बैचो आज के इस वीडियो डेक्चर में इतना ही, अबने अगले वीडियो डेक्चर में हम सीखेंगे किस तरह से हमने 1 से लेके और 50 तके जो स्केर्स है उनको सेकिंडों में राइट भी कर दिया और रिसाइट भी कर दिया तो ये हम अपने अगले वीडियो लेक्चर में सिखेंगे तो आज के इस वीडियो लेक्चर में इतना ही पैरे बचों लगतार प्रैक्टिस करते रहिए और अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक जिरूर करें थैंक्यू वेरी बिच